अगर यह हफ्ता आपकी प्रेगनेंसी का चौदहवां हफ्ता है तो बधाई हो, अब आपने पहला ट्राइमेस्टर सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। अब वह समय आ गया है जब आपको पहले की अपेक्षा अधिक आरामदायक महसूस होने लग जाएगा। इसी दौरान आप आपके शरीर में कुछ ऐसे बदलाव आने शुरू होंगे जो सबके सामने भी प्रत्यक्ष होंगे। आपके बच्चे के विकास के महत्वपूर्ण चरण लगभग पूरे हो चुके होंगे और अब बस वो तेज रफ्तार से बढ़ रहा होगा। इसी के साथ अभी भी आपको अपने खान पान व जीवन शैली में विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। आइए अब आपको इस सप्ताह के लक्षणों, बच्चों में होने वाले बदलावों व इस सप्ताह में बरतने वाली सावधानियों के बारे में बताते हैं। प्रेगनेंसी के चौदहवें सप्ताह के लक्षण। नंबर एक, ऊर्जा का स्तर बढ़ना। पिछले हफ्ते से ही अब आप अपने शरीर के अंदर पहले की अपेक्षा अधिक ऊर्जा महसूस करेंगी। इसी के साथ मतली आने व उल्टी जैसी समस्याएं कम हो जाएंगी। नंबर दो, स्तनों में वृद्धि। अब आपके स्तनों में वृद्धि होना स्वाभाविक है। आपके स्तन आपके बच्चे को स्तनपान कराने के लिए तैयार हो रहे हैं, जिसके फलस्वरूप ऐसा हो रहा है। नंबर तीन, वजन बढ़ना। अब आप अपना वजन बढ़ा हुआ पाएंगी और आपकी कमर भी बढ़ने लग जाएगी। इसीलिए आपको ढीले ढाले व आरामदायक कपड़े पहनने की सलाह दी जाती है। नंबर चार, भूख में वृद्धि। इस दौरान आपकी भूख भी बढ़ेगी और हो सकता है कि आपको ऐसा प्रतीत हो कि आपको दो लोगों का भोजन करना चाहिए, लेकिन ऐसा बिल्कुल न करें, क्योंकि अधिक भोजन आपके वजन को और अधिक बढ़ाकर नई समस्या खड़ा कर सकता है। चौदहवें सप्ताह के दौरान बच्चे का विकास। इस समय आपका बेबी एक नींबू के आकार का है, जिसका वजन लगभग पैंतीस ग्राम व लंबाई तीन दशमलव नौ इंच के आसपास है। आपका शिशु लगातार तेज गति से बढ़ रहा है और उसकी बाहें लंबी होकर शरीर के बाकी हिस्सों के अनुपात के बराबर हो रही है। इस हफ्ते शिशु में होने वाले कुछ अन्य बदलाव इस प्रकार है। नंबर एक, शिशु की गर्दन अब और अधिक साफ दिखाई देने लगेगी। नंबर दो, शिशु की पलकें अब आंखों के ऊपर की तरफ जुड़ जाती है। नंबर तीन, अब आपका शिशु अपना अंगूठा मुंह में लेने में भी सक्षम होता है। नंबर चार, बच्चे के लिवर में पाचन कार्य प्रारंभ कर दिया है। नंबर पाँच, शिशु की किडनी ने यूरिन बनाना भी शुरू कर दिया है। और नंबर छः, बच्चे के चेहरे की मांसपेशियां ठीक से कार्य कर रही हैं और आपके बेबी के मुस्कुराना भी शुरू कर दिया है। गर्भावस्था के बारहवें सप्ताह के लिए आहार। नंबर एक, कैल्शियम व प्रोटीन। गर्भाशय में पल रहे बच्चे के विकास के लिए प्रोटीन व कैल्शियम का सेवन अत्यंत आवश्यक है। इसीलिए आपको दूध, दही, छाछ व पनीर आदि का सेवन करना चाहिए। नंबर दो, आयरन का सेवन। अब से लेकर डिलीवरी तक आपको आयरन का रोजाना सेवन करना अनिवार्य होगा। इसके लिए आप संतरे का जूस, नींबू पानी व हरी सब्जियों का सेवन अवश्य करें। नंबर तीन, folic acid. Folic acid या फोलेट युक्त आहार तो गर्भावस्था से पहले दिन से ही आवश्यक है, इसीलिए आपको फोलेट युक्त पदार्थ का सेवन करते रहना चाहिए। नंबर चार, कैफीन को कहे ना। कैफीन युक्त पदार्थ जैसे चाय, चॉकलेट व काफी आदि का सेवन अब आपको बंद कर देना चाहिए। इन पदार्थों का सेवन आपकी कब्ज में बढ़ोतरी करेगा। नंबर पाँच, शराब व धूम्रपान। शराब व धूम्रपान आपके व आपके शिशु के लिए खतरनाक है, इसीलिए इन पदार्थों से दूरी बनाकर रखें व भूल कर भी इसका सेवन न करें। नंबर छह, टॉक्सिक युक्त पदार्थ। इस दौरान आपको टॉक्सिक युक्त पदार्थों का सेवन से भी बचना चाहिए।
प्रेगनेंसी के चौदहवें सप्ताह के लिए सलाह। खान पान से जुड़ी सावधानियों के अलावा इस हफ्ते आपको कुछ अन्य सलाह भी दी जाती है, जिनके बारे में हम आपको आगे बताने जा रहे हैं। नंबर एक, हाइड्रेटेड रहे। गर्भावस्था में आपको हाइड्रेटेड रहना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए दिन भर में दस से बारह ग्लास पानी पिए। नंबर दो, विटामिन्स। हर विटामिन की खुराक जैसे फॉलिक एसिड व विटामिन बी सिक्स लेती रहे। इसी के साथ प्रीनेटल विटामिन का भी सेवन करें। नंबर तीन, आरामदायक वस्त्र। अब आपको आरामदायक व ढीले कपड़े पहनने की आवश्यकता है, इसीलिए ढीले ढाले कपड़ों की शॉपिंग कर ले। इस दौरान हील्स के जूते व चप्पल पहनने से बचें। नंबर चार, खुश रहे। सभी सावधानियों का पालन करते हुए भी यदि आप तनावग्रस्त हैं तो ये अच्छी बात नहीं है, इसीलिए तनाव से बचें और अपने परिवार व दोस्तों के साथ समय बिताएं। नंबर पाँच, उचित व्यायाम। वजन को नियंत्रित करने के लिए डॉक्टर से परामर्श लेकर उचित व्यायाम करें और कठिन व्यायाम न करें। तो इस प्रकार अब आप गर्भावस्था के चौदहवें सप्ताह से जुड़ी इन सभी महत्वपूर्ण बातों को जान गई होंगी। आशा करती हूँ कि इस वीडियो में बताई गई जानकारी आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी। प्रेगनेंसी से जुड़ी और खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।